नमस्कार दोस्तों, आज हमने टेस्टी और हेल्दी तरीके से गेहूँ के आटे से मोमोज़ बना के तैयार किया है घर पे। तो ऐसा अगर आप भी बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ और चलिए बनाते हैं Aata Momos। टेस्टी और हेल्दी मोमोज़ बनाने के लिए हम सबसे पहले स्टफिंग की तैयारी करेंगे। तो हमने बारीक धनिया काट लिया है और सभी सब्जियों को हमने ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये हमारे मोमोज़ के लिए सारी सब्जियाँ तैयार हो गई हैं। तो इस तरीके का ग्रेटर है, आप देख सकते हैं मोटा वाला ही एरिया हमने इस्तेमाल किया है, बिल्कुल बारीक वाले में नहीं करेंगे। तो ये बहुत ही जल्दी से बन के तैयार हो गया। साथ में हमने सात से आठ हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है, एक इंच अदरक को ग्रेट कर लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियों को हमने कूट लिया है और एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने बारीक काट लिया है। और चटनी बनाने के लिए हमने आठ से दस लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक, छोटे वाले चार से पाँच टमाटर और दस से बारह हरी मिर्ची ले ली हमने। सब्जियाँ हमने काट ली हैं, तब हम आटे को भी तैयार कर लेते हैं। तो हमने एक बाउल में गेहूँ का आटा ले लिया है, साथ में हमने आधा चम्मच डाल दिया उसमें नमक। अब इसे हम अच्छे से गूँथ लेंगे। तो आटा गीला नहीं होना चाहिए, गूँथते समय हमें ध्यान रखना है, आटे को हमें टाइट ही गूँथना है। तो एकदम से हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसे गूँथ लेंगे। इस तरीके से हमने आटे को गूँथ लिया है। अब इसमें ऊपर से हम थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल लगा लेंगे और ऑयल लगाने के बाद हम इसे ढक करके रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अब हम चटनी को भी तैयार कर लेते हैं। तो हमने टमाटर को कट कर लिया है। अब हमने ले लिया है एक पतीला और उसमें सभी चीज़ों को हमने डाल दिया है। साथ में हमने आधा चम्मच डाल दिया इसमें काली मिर्च। काली मिर्च का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है और इसमें आधा ग्लास मैं पानी डाल रही हूँ और इसे हम गैस पे पकने के लिए रख देंगे और 10 मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे अब इसे पकने देंगे। तो हमारी चटनी एक तरफ पक रही है तो दूसरी तरफ हमने रख दी है कढ़ाई और इसमें डाल दिया है एक बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है, हाई फ्लेम पे ही हम सभी चीज़ों को फ्राई करेंगे। तो हमने जो भी बारीक काटा था प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची, उसको हमने सबसे पहले तड़का लगा दिया। सभी चीज़ों को एक साथ ही लगाया है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का सा फ्राई करना है। तो दो मिनट तक भुनने के बाद हमने सभी सब्जियों को डाल दिया, मगर शिमला मिर्च को हम बाद में डालेंगे। तो इसे भी हमें दो मिनट तक भून लेना, वो भी तेज़ आंच पे, ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो भाप बन के उड़ जाए। तो हमें लगातार चलाते भी रहना है, तभी ये जल्दी से जो है अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो दो मिनट हो गए हैं तो हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च को भी और इसे भी थोड़ा एक मिनट तक भून लेते हैं।
एक मिनट तक भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक को। तो मैंने आधा चम्मच नमक इसमें डाला है, क्योंकि आटे में भी नमक है तो दोनों को हम बैलेंस करते हुए नमक को डालेंगे। और अब हमने हरा धनिया भी डाल दिया है। धनिया डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट बाद हम गैस को बंद करके कढ़ाई को नीचे उतार देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। हमारे मोमोज़ की स्टफिंग तैयार हो चुकी है। तो हमने गैस पे भगोने में पानी रख दिया है और ऊपर से हमने छेद वाली थाली रख दी है। इसी में हम अपने मोमोज़ को स्टीम करेंगे। तो अभी हम इसे हटा रहे हैं। अभी हम ढक्कन लगा के पानी को अच्छे से उबलने देंगे। दूसरी तरफ हमने जो चटनी पकने के लिए रखा था टमाटर की, वो भी अच्छे से पक चुका है। तो हम गैस को बंद कर देते हैं। अब हम मोमोज़ बनाना शुरू करते हैं। तो मोमोज़ बनाने से पहले हम आटे को एक बार अच्छे से गूँथ लेते हैं, क्योंकि हमने इसे रेस्ट होने के लिए रखा था। हमने आटे को एक बार फिर से अच्छे से गूँथ लिया है। तो अब इसकी छोटी-छोटी सी हम गोलियाँ तैयार कर लेते हैं। तो जिस हिसाब से आपको मोमोज़ छोटा या बड़ा बनाना है उस हिसाब से इसकी लोइयाँ तैयार कर लीजिए। तो हमने कई सारी लोइयाँ तैयार कर ली है। तो चलिए अब इसे बेल लेते हैं। तो साथ में हमने सूखा आटा भी ले लिया है। तो सूखा आटा लगा करके हम अपने सभी लोइयों को इस तरीके से बेल लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने बेल दिया है। इसी तरीके से हम और लोइयाँ बेल लेंगे। मोमोज़ के लिए हमने कई सारी रोटियाँ तैयार कर ली हैं और थोड़ा सा हम पानी भी ले लेंगे कि हमारा मोमोज़ अच्छे से चिपक सके, खुले ना। तो हम ले लेते हैं एक हाथ पे अपना मोमोज़ का रोटी और उसमें डाल देंगे स्टफिंग को और साइड में लगा लेंगे पानी और इस तरीके से हम अपने मोमोज़ को बंद कर देंगे। दुकान वाले जो होते हैं उनको हैबिट होती है, वो बहुत ही अच्छे से जो है कि मोमोज़ को बंद करते हैं, क्योंकि वो रोज़ मोमोज़ तैयार करते हैं और हम लोग कभी-कभार ही बनाते हैं मोमोज़ को, तो थोड़ा सा बंद करने में कठिनाई आती है। तो इसी तरीके से मैं बंद करते हुए कई सारे मोमोज़ को तैयार कर लूँगी। हमारी स्टफिंग जो है पानी छोड़ने लगा है, तो हम इस तरीके से थोड़ा सा कढ़ाई उठा करके किनारे लगा लेंगे ताकि पानी एक साइड इकट्ठा होता रहे। तो ये हमने काफ़ी सारे मोमोज़ तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम जो है कि मोमोज़ को स्टीम करने की तैयारी करते हैं। तो दूसरी तरफ हमारे पानी में बहुत ही अच्छा सा उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं। तो उस पर हमने रख दिया है ये जाली वाली थाली। अब इसमें हम लगाएंगे वेजिटेबल ऑयल, जिससे कि हमारे मोमोज़ थाली में चिपके ना। तो हमने अच्छे से लगा दिया है ऑयल। अब हम, हमने जो है कि मोमोज़ तैयार किए थे वो सारे इसके अंदर रख देंगे। तो ये हमने रख दिया है। तो एक थाली से ऊपर से हमने ढक दिया है और 10 मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे। और दूसरी तरफ हमारी चटनी भी रेडी होने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है। तो हम मिक्सी के जार में इसे भर देंगे और इसको पीस लेंगे।
तो ये हमने जो है कि पीस लिया है। तो चलिए अब अपनी चटनी का तड़का लगा देते हैं। तो हमने कढ़ाई रख दी है और इसमें डाल दिया थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल। तो हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया था तो हमने टमाटर की चटनी को उसके अंदर डाल दिया है। साथ में हम डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक को भी, क्योंकि नमक हमने नहीं डाला था। तो हमने डाल दिया है एक चौथाई चम्मच नमक और एक चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच विनेगर। इससे क्या है, हमारी चटनी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे हम पाँच मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे पकने देंगे। दूसरी तरफ़ आप देख सकते हैं दस मिनट हो गए हैं। तो हमारे मोमोज़ बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो दूसरी तरफ़ देख लेते हैं कि हमारी चटनी तैयार हुई है कि नहीं। तो हमारी चटनी भी पक कर के तैयार हो चुकी है। तो अब हम चटनी के भी गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और डाल देंगे ऊपर से हरा धनिया। तो ये हमारी चटनी भी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो लीजिए दोस्तों, ये हमने कर दी है अपने मोमोज़ की प्लेटिंग। तो आप देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मोमोज़ बनके तैयार हो गया है आसानी से। तो इसे आप कभी भी घर में बना के तैयार कर सकते हैं। इसमें मैदा नहीं है, जिससे कि किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसमें हमने हरी मिर्ची का इस्तेमाल किया है, लाल मिर्ची का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। तो ये हर तरीके से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और आपके मुँह के स्वाद को बदलने के लिए भी तैयार है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अभी भी आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर से करें। बेल बटन को भी दबाएँ ताकि आगे वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। और ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।